sakshamta pariksha result ने बढ़ा दिया शिक्षकों का टेंशन। 25% शिक्षकों का हो गया जिला दरबदर और अभी नहीं होगा शिक्षकों का विद्यालय आवंटन। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एस के चौधरी। साथियों, एक बार फिर से आप सभी के बीच अहम खबर लेकर आया हूं कि जहां बिहार के तमाम वैसे नियोजित शिक्षक जिन्होंने सक्षमता परीक्षा के रिजल्ट आने के बाद खुशियों के माहौल में डूबे हुए थे, सक्षमता रिजल्ट पाकर गदगद थे, लेकिन उनके चेहरे पर उदासी उस वक्त छा गई जब उनको अपने द्वारा चुना गया उनका गृह जिला आवंटित नहीं होकर दूसरे और तीसरे जिला का आवंटन उनके नाम का हो गया। साथियों, इससे पहले कि इन बिंदुओं पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल susatya vachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, मैं बातें कर रहा हूं बिहार सक्षमता परीक्षा 2024 के अंतर्गत कक्षा 6 से लेकर 8 तक जारी किए गए सक्षमता रिजल्ट की। 30 मार्च 2024 के दिन में पूर्व शिक्षा मंत्री और वर्तमान संसदीय कार्य मंत्री श्री विजय कुमार चौधरी द्वारा यह बयान दिया जाता है कि सरकार ने जो शिक्षकों से वादा की थी, सरकार ने उन वादा को निभा दी है। माननीय मंत्री का कहना था कि वैसी शिक्षिका जो लगभग 10 वर्षों से अपने ससुराल का मुंह नहीं देख पाई, 10 वर्षों से दूसरे जिलों में कार्यरत थी, वैसी शिक्षिकाओं को हम लोगों ने और हमारी सरकार अपने द्वारा चुने गए गृह जिला आवंटित कर दिया है। इसलिए शिक्षकों की सकारात्मक सोच सरकार के प्रति होनी चाहिए, क्योंकि सरकार ने तमाम शिक्षकों से जो वादा की थी उस पर खरी उतरी है। साथियों, ये बयान दिन में माननीय मंत्री द्वारा दी जाती है और ज़्यादा समय भी नहीं लगता और रात्रि 8 बजे के करीब में 6 से 8 के शिक्षकों का रिजल्ट जारी होता है और उस रिजल्ट के अंतर्गत 25% वैसे शिक्षक होते हैं जिनका जिला दर बदर हो जाता है। साथियों, हम आपको बताते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जो रिजल्ट जारी किया गया है और जो आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं, आखिर वो क्या है। हम आपको बता दें कि कक्षा 6 से 8 के अंतर्गत कुल 23,873 अभ्यर्थियों ने परीक्षा में शामिल हुए थे, जिसके अंतर्गत साथियों 22,941 अभ्यर्थियों ने सफलता प्राप्त कर ली, यानी कुल मिलाकर 96.1% शिक्षकों ने सफलता प्राप्त की। वहीं 932 अभ्यर्थी इसमें असफल हो गए, जिसका प्रतिशत सिर्फ व सिर्फ 3.9 रहा। साथियों, 22,941 अभ्यर्थियों में छब्बीस सौ बेरासी वैसे अभ्यर्थी थे जिनको अपने द्वारा चूज किया गया प्रथम जिला नहीं मिलकर दूसरा जिला प्राप्त हुआ और उसका प्रतिशत था ग्यारह दशमलव छः नौ प्रतिशत। वहीं साथियों बाईस हज़ार नौ सौ इकतालीस अभ्यर्थियों में तीन हज़ार तिरपन ऐसे शिक्षक अभ्यर्थी थे जिन्हें अपने द्वारा चुने गए तृतीय जिले आवंटित किए गए और साथियों तीन हज़ार तिरपन शिक्षकों का प्रतिशत रहा तेरह दशमलव तीन एक प्रतिशत। और उसके बाद साथियों सत्रह हज़ार दो सौ छः ऐसे अभ्यर्थी थे जिनको अपने द्वारा चुना गया प्रथम जिला आवंटित हुआ और उसका पूरा पूरा प्रतिशत था पचहत्तर प्रतिशत। साथियों ये आंकड़े बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जो जारी किया गया है, मैं आप सभी के सामने उसे प्रस्तुत कर रहा हूँ। इसका मतलब है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा यह पूर्व में ही निर्धारित कर लिया गया था कि 75 प्रतिशत शिक्षक अभ्यर्थियों को ही अपने गृह के जिले आवंटित करने हैं, यानी उनके द्वारा चुने गए प्रथम जिला आवंटित किया जाना है। बाद बाकी 25 प्रतिशत ऐसे शिक्षक होंगे जिन्हें या तो दूसरा जिला या फिर तीसरा जिला आवंटित कर दिया जाएगा, और हुआ भी वही। साथियों बेसिक ग्रेड वन टू फाइव के शिक्षकों के लिए ऐसी समस्या नहीं थी। कुल एक लाख उनतालीस हजार शिक्षकों में सिर्फ व सिर्फ छः हजार ही ऐसे अभ्यर्थी थे जिन्हें दूसरे जिले आवंटित हुए, लेकिन छः से आठ में बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न हो गई है। पच्चीस प्रतिशत शिक्षकों को दूसरे जिले मिलेंगे और दूसरे जिले में उनको जाने पड़ेंगे। साथियों फिर से बात वहीं पर आकर खड़ी हो गई है कि 25 प्रतिशत ऐसे शिक्षक थे जिनका दूसरे जिलों में पोस्टिंग थी और वे लगभग आठ से दस वर्षों से कार्यरत थे। वैसे शिक्षकों को अब वापस अपने गृह जिले भेज दिए गए हैं और वैसे शिक्षक जो पूर्व से अपने गृह जिले में कार्यरत थे अब उनको दूसरे जिले में जाने पड़ेंगे। तो बदलाव क्या हुआ? सोचने वाली बात है कि ये सोची समझी रणनीति थी जिसके तहत 25 प्रतिशत शिक्षकों को जिला दर बदर कर दिया गया। साथियों इसके बारे में हम कह दें कि वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने कुल 150 पूर्णांक में 115 अंक प्राप्त किए, लेकिन उनको अपना प्रथम जिला आवंटित नहीं हुआ। साथियों हम आपको बताते हैं कि एक ही कोटि के वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने छियानवे अंक पाया उनको प्रथम जिला आवंटित नहीं हुआ और उसी कोटि के दूसरे अभ्यर्थी जिन्होंने बयानवे अंक प्राप्त किया उसे अपना प्रथम जिला आवंटित हो गया। साथियों हम बताते हैं कि वैसी महिला शिक्षिका जिन्होंने 104 अंक प्राप्त की उनको प्रथम जिला आवंटित नहीं हुआ, दूसरा जिला की तो बात छोड़ दिया जाए, उन्हें तीसरा जिला आवंटित किया गया।
साथियों, हम बताते हैं कि वैसी शिक्षिका जिन्होंने छियानवे अंक प्राप्त की, उनको प्रथम जिला तो छोड़ दिया जाए, दूसरा जिला भी नहीं दिया गया और तीसरा जिला उनको आवंटित कर दिया गया। वहीं कुछ ऐसी भी शिक्षिका है जिन्होंने पंचानवे अंक प्राप्त किया और उनको प्रथम जिला आवंटित हो गया। साथियों, हम बताते हैं कि वैसे शिक्षक जो बिल्कुल सक्षम थे उनको प्रथम जिला और उनका गृह जिला आवंटित कर दिया गया, परंतु वैसे शिक्षक अभ्यर्थी थे जो दिव्यांग थे, दिव्यांग की कैटेगरी के तहत उन्होंने फॉर्म भी अप्लाई किया था, उनके ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया गया और उनको अपना गृह जिला नहीं, किसी को दूसरा जिला तो किसी को तीसरा जिला आवंटित कर दिया गया। आखिर क्यों? साथियों, ये खबरें छन के आ रही है कि सामान्य कोटि के शिक्षकों को ऐसी ज़्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है। आरक्षित कोटि के श्रेणियों के शिक्षकों को इतनी ज़्यादा परेशानी नहीं हुई है जितने सामान्य कोटि के शिक्षकों को दंश झेलने पड़े हैं। ये बातें शिक्षकों द्वारा कही जा रही है, परंतु हकीकत ये नहीं है। ढेर सारे ऐसे आरक्षित कोटि के भी शिक्षक हैं जिनको जिला दर बदर कर दिया गया। उन्होंने ऊंचे से ऊंचे अंक भी प्राप्त किए, फिर भी उनको ना तो दूसरा जिला बल्कि तीसरा जिला मिला। साथियों, इन बिंदुओं पर कई शिक्षकों का ये आरोप है कि दिन में अगर पूर्व शिक्षा मंत्री और वर्तमान संसदीय कार्य मंत्री द्वारा ये बयान नहीं दिया जाता कि शिक्षकों को सरकार की तरफ झुकाव होना चाहिए, सुदूर जिलों में नौकरी कर रहे थे, उनको मैंने अपना जिला दे दिया है, अगर उनके द्वारा ऐसी बातें नहीं की जाती तो निश्चित रूप से शिक्षकों को ऐसे दंश नहीं झेलने पड़ते और उनका जिला दर बदर नहीं होता। शिक्षकों का ये कहना है कि शिक्षा विभाग और इनसे जुड़े तमाम अधिकारियों को सरकार से नहीं बनती। इनके तमाम अधिकारी ये कदापि नहीं चाहते कि हमारे क्रेडिट को कोई दूसरा ले और दिन में बयान देते ही चार घंटों के अंदर रिजल्ट जारी किया जाता है और 25% शिक्षकों का जिला दर बदर हो जाता है। खैर, अब तो हो गया, आगे क्या होगा? साथियों, आप सभी को हम बता दें कि राहत भरी खबर ये है कि अभी माननीय पटना उच्च न्यायालय का न्याय निर्णय अभी आना बाकी है कि सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है और प्रथम सप्ताह अप्रैल में माननीय पटना उच्च न्यायालय का न्याय निर्णय आएगा और बिना शर्त सभी शिक्षक राजकर्मी घोषित किए जाएंगे। उस वक्त ना तो सक्षमता परीक्षा का कोई महत्व रहेगा, ना तो जिला आवंटन का कोई महत्व रहेगा, ना तो शिक्षकों के काउंसलिंग का कोई महत्व रहेगा और ना ही शहरी अथवा ग्रामीण विद्यालयों के आवंटन का कोई महत्व रहेगा, यानी ऐच्छिक स्थानांतरण का ही प्रावधान होगा माननीय पटना उच्च न्यायालय के न्याय निर्णय के अंतर्गत। साथियों, आगे हम बता दें कि माध्यमिक शिक्षा निदेशालय द्वारा 31 मार्च 2024 को एक पत्र जारी किया गया है, जिसमें इस बात का उल्लेख किया गया है कि शिक्षकों को कि नियोजित शिक्षकों को शहरी विद्यालय के अलावे ग्रामीण क्षेत्रों के विद्यालय भी आवंटित किए जाएंगे। इसके लिए रिक्तियों की सूची अपलोड करने के लिए 15 अप्रैल 2024 से 22 अप्रैल 2024 तक तिथि निर्धारित कर दी गई है। ग्रामीण क्षेत्र के विद्यालय संबंधी रिक्तियों को सॉफ्टवेयर में अपलोड करने हेतु 15 अप्रैल 2024 से लेकर 22 अप्रैल 2024 तक समय सीमा प्रमंडलवार निर्धारित कर दी गई है। तो हम आपको बता दें साथियों कि बार-बार अपर मुख्य सचिव द्वारा बयान दी जा रही थी कि शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा में सफलता के बाद शहरी क्षेत्र दिए जाएंगे। हालांकि माननीय पटना उच्च न्यायालय के न्याय निर्णय के बाद ऐसा नहीं होगा, लेकिन अपवाद के रूप में अगर होता है तो 25% शिक्षकों को ही शहरी विद्यालय आवंटित हो पाएंगे और 75% शिक्षकों को ग्रामीण क्षेत्र के विद्यालयों में जाना पड़ेगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा रिक्तियां नहीं है शहरी क्षेत्र में। सिर्फ और सिर्फ शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा में शामिल होने के लिए ऐसे शगुफे छोड़े गए थे जिनके जाल में तमाम शिक्षक भी फंस गए थे। और रही बात शिक्षकों के विद्यालय आवंटन की, तो शिक्षा विभाग द्वारा समय को टाला जा रहा है, जहां 22 अप्रैल तक रिक्तियों को अपलोड किया जाएगा। आखिर काउंसलिंग कब होगी? साथियों, आचार संहिता के मद्देनजर जून से पहले इसकी आशा करना कहीं से भी उचित नहीं लगता है। लेकिन साथियों, माननीय पटना उच्च न्यायालय का फैसला आना बाकी है। आशा ये जताई जा रही है कि अप्रैल माह का प्रथम सप्ताह शिक्षकों और शिक्षा विभाग के पूरे दशा और दिशा दोनों बदलकर रख देंगे। ये थी आज की अहम खबर। आप सभी हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे। इन तमाम बिंदुओं पर आप सभी का क्या कहना है जरा कमेंट में अवश्य लिखेंगे। हमारे इस वीडियो को तमाम दोस्तों के पास शेयर कर देंगे। हम फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कहते हैं जय हिंद, जय भारत दोस्तों।